नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Kunal technical solution में। तो दोस्तों हमारे पास जो है आज एक कस्टमर का ये कंप्यूटर आया है जिसके अंदर हमें जो है ये वाली एरर देखने को मिल रही है, disk boot failure, insert system disk and press enter. तो दोस्तों आज जो है हम आपको इस एरर का जो है सोल्यूशन बहुत ही आसानी से बताएंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसका ढक्कन खोल लेता हूँ कंप्यूटर का और सबसे पहले जो है इसकी पावर निकाल कर आपको दिखाता हूँ कि कब ये हमें एरर देखने को मिल रही है। दोस्तों ये वैसे जो एरर है हमें कंप्यूटर स्टार्ट करते ही देखने को मिल रही है। तो पावर को मैं निकाल लेता हूँ और अब जो है मैं पावर को दोबारा से लगा देता हूँ सिस्टम के अंदर। तो पावर जो है फटाफट से लगाने के बाद आपको ऑन करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से जो है ये ऑन होते ही हमारे पास जो है एरर आ रही है। तो सिस्टम जो है मैंने ऑन कर दिया है, देख सकते हैं पंखा घूमने लग गया है। तो स्क्रीन पे जो है लेनोवो लिखा आ गया है। तभी जो है आपको ये वाली एरर देखने को मिलेगी। शुरुआत में ही विंडो जो है बूट नहीं हो रही है, इसके अंदर जो है डायरेक्ट यही वाली एरर हमें देखने को मिल रही है। तो पहले जो है मैं एरर दिखाऊंगा किस तरीके से आ रही है, फिर जो है स्टेप बाय स्टेप आपको उसका सोल्यूशन बताऊंगा, वो भी बिना विंडो को दोबारा से इंस्टॉल करे। तो दोस्तों देख सकते हैं दोबारा से वही एरर आ रही है, disk boot failure, insert system disk and press enter. तो ये वाली एरर जो है दोबारा से देखने को मिल गई है। जैसे ही ऑन हो रहा है हमारा जो है कंप्यूटर बूट नहीं हो रहा है। तो पावर जो है मैं फटाफट से निकाल लेता हूँ और आप देख सकते हैं ये हार्ड डिस्क में दो केबल लगी हुई है। ये जो ऊपर वाली केबल होती है ये होती है पावर की, और जो नीचे लाल वाली केबल आपको दिख रही है, लाल वाली, वो होती है डेटा की केबल। तो फटाफट से जो है पहले मैं पावर की केबल को निकाल लेता हूँ। थोड़ी टाइट है तो हमारी जो है ये निकल आई है केबल। और उसके बाद जो है हमें ये लाल वाली केबल निकालनी है हार्ड डिस्क में से, और ये जो बोर्ड में लगी हुई है दूसरी वो उसको भी निकाल लेना है। तो दोनों कनेक्टर जो है हमारे निकल चुके हैं, एक बोर्ड वाला भी और हार्ड डिस्क वाला भी। तो अब जो है सबसे पहले हमें क्या करना है दोस्तों, ये पावर वाले को ना साफ़ करना होता है। अभी जो है मैं अंगूठे की मदद से साफ़ कर रहा हूँ, आप जो है आईपी या थिनर से भी इसे साफ़ कर सकते हैं। तो फटाफट से जो है मैं अभी अंगूठे से आपको साफ़ करके दिखा रहा हूँ अच्छे से। जो है ये लाल वाली केबल जो है हमारी डाटा वाली, इसको भी जो है हम अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। आप बड़े ध्यान से देखिए मैं किस तरीके से जो है इसको साफ़ कर रहा हूँ। तो इसका जो दूसरा है कनेक्टर उसको भी अच्छे से साफ़ कर लेना है, देख सकते हैं बहुत आसानी से। और अब जो है इसको हम वापस से लगा लेते हैं बोर्ड वाले कनेक्टर में, साटा वाले को। और ये जो है इसको भी हम जो है हार्ड डिस्क में लगा लेते हैं साफ़ करने के बाद।
अच्छे से थोड़ा सा दोबारा से साफ़ करके इसको लगा लेते हैं। और ये पावर वाला है, इसको भी हल्का सा थोड़ा सा और साफ़ करके इसको लगा लेते हैं पावर की जगह पे। अधिकतर दोस्तों ये वाली जो दिक्कत आती है केबल की वजह से ही आती है। केबल में जो है गंदगी आ जाती है, मिट्टी आ जाती है, बहुत दिनों से सर्विस नहीं होती, इस वजह से जो है इनमें दिक्कत आ जाती है। तो अब जो है मैं पावर की केबल लगा लेता हूँ और सिस्टम को जो है दोबारा से ऑन कर लेता हूँ। तो पावर बटन दबा के मैंने सिस्टम को जो है ऑन कर लिया है। देख सकते हैं पंखा स्पिन करने लग गया है हमारा। तो आप देख सकते हैं लेनोवो का जो है हमें लोगो दिख गया है। तो आप देखते हैं क्या हमें वही एरर देखने को मिलती है या फिर अब जो है हमारा कंप्यूटर बूट करने लग जाता है। तो इसी स्क्रीन के बाद जो है हमें एरर देखने को मिल रही थी। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारे को जो है स्टार्टिंग विंडोज़ दिखने लग गई है। हमारी जो एरर हमें आ रही थी disk boot failure की, वो अब जो है जा चुकी है। देख सकते हैं विंडोज़ 7 जो है हमारी बूट करने लग गई है। इससे पहले जो है हमारी जो है विंडोज़ 7 बूट नहीं कर रही थी, हमें वाली जो है एरर आ रही थी। तो देख सकते हैं किस तरीके से जो है केबल साफ़ करते ही हमारी जो है विंडो बूट हो गई है। हमारी जो एरर आ रही थी वो बहुत ही आसानी से जा चुकी है। तो दोस्तों अब मैं क्या करूँगा, आपको जो है एक बारी ये वाला सिस्टम जो है रीस्टार्ट भी करके दिखाऊंगा। कई बार ऐसा होता है, कीबोर्ड ले लेता हूँ, कई बार ऐसा होता है दोस्तों एक बार जो है बूट हो जाता है लेकिन दूसरी बार जो है बूट नहीं होता है। तो देखिए मैं रीस्टार्ट कर लेता हूँ सिस्टम को और दोबारा से जो है आपको इसको बूट करके दिखाता हूँ। देखते हैं क्या ये कंप्यूटर हमारा दोबारा रीस्टार्ट करने पर बूट होता है या फिर हमें वही एरर देखने को मिलती है disk boot failure वाली। तो रीस्टार्ट हो रहा है हमारा सिस्टम, लेनोवो का लोगो आ गया है। तो देखते हैं क्या वही एरर आती है या फिर हमारा जो है विंडोज़ 7 से दोबारा से हमारा सिस्टम बूट हो जाता है। बिल्कुल सटीक जानकारी दी जाती है दोस्तों हमारे चैनल पर, बिल्कुल 100% प्रॉब्लम का समाधान हमारे चैनल पे दिया जाता है। तो दोस्तों देख सकते हैं दोबारा से जो है स्टार्टिंग विंडोज़ आ चुका है। हमारी जो वो disk boot failure वाली एरर थी वो बिल्कुल जा चुकी है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है अगर ये एरर आपकी नहीं जाती तो वो जो आपको मैंने लाल वाली केबल दिखाई थी डाटा वाली, आप उसको दूसरी नई चेंज करके भी देख सकते हैं।
तो अभी जो है हमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, हमारा जो है हल्का सा साफ़ करने से ही वो एरर जा चुकी है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादातर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग पाए कि इस एरर को जो है किस तरीके से हम अपने कंप्यूटर से हटा सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादातर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।